नमस्कार, मैं रीना शर्मा, स्वागत है आपका Science of Cooking में। आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर मोमोज और इसकी रेसिपी मैं बहुत ही इजी तरीके से आपको दिखाऊंगी। आप बहुत ही बढ़िया तरीके से अपने घर में इसे बना सकते हैं और साथ ही इसके मैं दो टिप दूंगी। मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, एंड में और शुरुआत में मैं एक टिप आपको दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। और साथ ही मैं आपको मोमोज़ की बढ़िया सी चटनी भी बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्किट कई बार सील जाते हैं, इसके लिए मैं आपको एक टिप दूंगी। मैंने किचन टॉवल लिया है, नैपकिन, उसमें हम थोड़े से चावल डाल देंगे। इससे क्या होगा कि ये सारा मॉइस्चर सोख लेगा और हमारे बिस्किट बिल्कुल भी सीलेंगे नहीं और इनमें वही कुरकुरापन रहेगा। ये है मेरी पहली टिप। हम इसमें बिस्किट अच्छे से डाल के रख सकते हैं। अगर आपको मेरी ये टिप अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं मुझे। ये वीडियो शुरू करते हैं आगे। मैंने एक कटोरी मैदा लिया है। आप अपने हिसाब से मैदा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार लेंगे, मैदे के हिसाब से नमक। और इसे सबसे ज़रूरी बात है कि मैंने ठंडा पानी यूज़ किया है, बिल्कुल बर्फ़ वाला। हमें फ्रीज का ही ठंडा पानी यूज़ करना है, इससे हमारा डो बहुत अच्छा लगेगा और थोड़ा हार्ड भी रहेगा, जिससे हमारे मोमोज़ बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। बहुत बढ़िया सा एक हमने डो तैयार करना है और इसे हम अच्छे से पाँच से सात मिनट तक अच्छे से मलेंगे। जब भी हम पिज़्ज़ा बनाते हैं, ब्रेड बनाते हैं, कोई भी ब्रेड, कोई भी मैदे वाली आइटम बनाते हैं तो उस आटे को हमें खूब मलना है। अब हम इसे आधा घंटा के लिए फ्रिज में रखेंगे। ये बहुत ज़रूरी है, जब भी हम मोमोज़ बनाएं इस बात का ध्यान रखें, आटा आधा घंटा फ्रिज में रखें। मैंने क्रश किया हुआ पनीर लिया है, बारीक कटा एक प्याज, नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी काली मिर्च, अच्छे से मिक्स करेंगे इसे।
अब हम चटनी तैयार कर लेते हैं। चार बड़ा टमाटर लिया है, प्याज लिया है मैंने और लाल कुटी हरी लाल मिर्च ली है, पाँच से दस लहसुन की कलियाँ हैं, दो बड़ा चम्मच तेल लिया है। टमाटर डाल देंगे, लहसुन डाल देंगे, लाल मिर्च डाल देंगे। ये होममेड लाल मिर्च है, साबुत लाल मिर्च भी डाल सकते हैं आप। प्याज डाल देंगे। अब हम इसे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। नमक डाल देंगे साथ में। देखिए अच्छे से हमारे टमाटर बिल्कुल मैश हो चुके हैं। पाँच से सात मिनट लगे हैं मुझे इसको। साथ में इसके हम एक चम्मच चीनी डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है हमारी चटनी का। देखिए चटनी बिल्कुल तैयार है हमारी बनकर। इसको मैंने ग्राइंड कर लिया था। आधा घंटा हो चुका है, हमारा आटा भी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे दोबारा से थोड़ा सा मल लेंगे। अब हम इसके एक बड़ी सी रोटी बनाएँगे। ऐसे एक कटोरी लेंगे और उससे हम इसकी शेप बना देंगे। इससे जो हमारे मोमोज़ हैं बिल्कुल इक्वल बनेंगे। देखिए इसको भी हम हल्का हल्का दोबारा बेल लेंगे। अब हम पैन में गर्म पानी रखेंगे और हम जिस पे हमने मोमोज़ को स्टीम करना है उसको अच्छे से ग्रीस करेंगे। फिलिंग करेंगे हम अपने मोमोज़ की। मैंने चारों तरफ पानी लगा दिया है, थोड़ा थोड़ा पानी लगाएँगे जिससे वो खुलेंगे नहीं। फोक की सहायता से हम इसे बंद करेंगे, अच्छे से सील कर देंगे। आप जैसी शेप देना चाहें मोमोज़ को आप दे सकते हैं। मैंने फ्लावर की शेप दी है हल्के से। देखिए सारे मोमोज़ बन चुके हैं। अब हम इसे 25 से 30 मिनट के लिए स्टीम के लिए रखेंगे। 25 से 30 मिनट हो चुके हैं। देखिए मोमोज़ का कलर चेंज हो चुका है और हमारे मोमोज़ बिल्कुल बनकर तैयार हैं। देखिए अंदर से भी बिल्कुल अच्छी तरीके से स्टीम हो चुके हैं।
तो झटपट बनाइए, खाइए, बहुत अच्छे लगेंगे आप सबको। अब आती है मेरे दूसरी टिप की बारी। कई बार हमारे घर में बहुत सारी मिर्ची आ जाती है और हमें डंठल तोड़ने का इसका टाइम नहीं रहता, इसलिए हमें इसको फ्रेश कैसे रखना है मैं आपको ये टिप दूंगी। हम एक नैपकिन लेंगे, नैपकिन के अंदर इसको रैप करेंगे अच्छे से। रैप करने के बाद मैं एक न्यूज़पेपर लूँगी और फिर दोबारा से इसको रैप करके फ्रिज में रखेंगे। ये हमारी मिर्ची 10 से 15 दिन तक बहुत फ्रेश रहती हैं। तो ये थी मेरी दूसरी टिप। तो मिलते हैं अगली न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।